दोस्तों जब भी हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आती है तो काफी लोग उसका सॉलुशन निकालने में लग जाते हैं लेकिन यार कुछ लोग इतना जबरदस्त और इतना क्रियेटिव सॉलुशन निकाल के लेके आते हैं कि मज़ा ही आ जाता है और आज हम एक ऐसे ही चीज आपको दिखाने वाले है और उस ताइम में भाई सैनेटाइजर जो है वो एक मेन चीज है हमको अपने हाथों को बार बार सैनेटाइज करना चीए लेकिन यह इतना इनोवेटिव हो सकता है यह शायद आपने नहीं सोचा होगा तो आज हमारे पास मैं सैनेटाइजर पैन जो कि हमने एमेजोन से मंगवाए है इनकी अनबॉक्सिंग करने वाले है और आपको दिखाने वाले हैं और मुझे तो बहुत इनोवेटिव भी तो बटाव जो चुरू करते हैं आप लोग नीचे जो लाइक का बटन है वो जरूर से दबा दीजे दोस्तों इस पैकेट के अंदर तीन सैनेटाइजर पैन्स आये थे मैंने इसको और इसमें से पैन्स को निकाल लिया एक पैन खुला था लेकिन भाई कुछ इस तरीके की पैक जो की देखने में आपको एक नॉर्मल पैन की तरह ही लगेगा लेकिन आर इसमें कुछ खास है जो की पीछे की तरफ है अभी आपको दिखाते हैं दूसरा पैन लेकिन उससे पहले बाहर निकाल लेते हैं तो यहां पर हमारे सैनेटाइजर पैन्स और यह जो पैन है सबसे हम इस तरह में अगर आती है और सिम्पली आपको कुछ लिखके दिखाते हैं तो इस पेपर पैन हो चलता है सिम्पली हम इससे प्तरीक भी लिख सकते है धा इंडिया अंबोक्सर हम इससे लिख सकते हैं यह जो सबसे कमाल की चीज़ यह यह नहीं यह तो हर किसी पैन डर्ног यूज कर सकते हैं, बिल्कुल मान लो कि ये जो बॉटल है आप इसको नहीं ले जा सकते, इसका साइज काफी बड़ा है, तो आप इस पैन को अपने साथ ले जा सकते हो, और ये ही आपके हाथों को सैनिटाइज कर सकता है, बिल्कुल, और इसका तो सारा राज है, वो है इसके उपर की साइड में तो अब इसको खोलते हैं, देखो यह यहां से ओपन हो जाता है, और यह इसमें छोटा सा चैमबर इन्होंने बना रखा है, सैनेटाइजर डालने के लिए और नीचे एक पाइप जैसी चीज दिखती है, तो अब इसमें फटाक से हमारा जो सैनेटाइजर ह वो भाई लोड करते हैं, और ये लो भाई, अब ये तो मुझे भी नहीं पता, इसमें कितना सैनेटाइजर आता है, तो अब ये फुल भर चुका है, उपर तक इसको लगाते हैं, और भाई थोड़ा जादा डल गया, नीचे गिर गया, लेकिन कोई नहीं सैनेटाइजर है, उड़ जाएगा, तो अब ये जो है, लोड हो चुका है, अब हम मार्केट जाएंगे, कुछ भी जो है, हमको अगर लिखना पड़े, लिखेंगे, लेकिन जैसे हमको लाग यार, अपने हाथ कहीं टच हो गए, या फिर हमने पैसे छू लिए, और हमको सैनेटाइज करना है, सैनेटाइजर तो है नहीं, तो क्या करेंगे, सिंप्ली इसको खोलेंगे, और भाई, यहां पर एक स्प्रेयर लगाया हुआ है, तो देखना, ये देखो, इस में से भाई, स्प्रेय निकल रहा है, सैनेटाइजर का, हमको सिंप्ली इसको अपने हाथ के उपर छिड़क लेन है, सैनेटाइज, वो भी एक पैन के थ्रू, इवन अगर हम चाहें, तो सैनेटाइजर को कुछ इस तरीके से निकाल सकते हैं, भाई, हाथ में, अगर आपको लग रहा है कि नहीं, यार, स्प्रेय से काम नहीं बन रहा, तो सैनेटाइजर आ गया, और अब इसको हम सिंप्ली अपने हाथों पर लगा सकते हैं, and our hands are now virus free, hopefully, तो भाई है ना यार, कितनी मज़दा चीज, देखो, क्या बात है यार, मतलब किसी ने क्या दिमाग लगा है यार, इसको बनाने में, मैंने Amazon पर देखा, मुझे लगा कि यार, ये चीज तो बिलकुल आप लोगों को दिखानी बनती है, तो अब मेरे दिमाग में दूसरा सवाल है, कि ये जो पैन में हम सैनिटाइजर डालते हैं, कितने बार हमारे हाथों को सैनिटाइज कर सकता है, क्योंकि इसका छोटा सा चैम्बर है, तो अब वो टेस्ट करते हैं, फिर से इसको लोड करते हैं सैनिटाइजर से, द पर निकालने वाले हैं और मैं इतना निकालूंगा जितने बार में एक बार सेनेटाइज हो जाएगा देखो इतना काफी है मेरे ख्याल से और बिलकुल यार हाथ जो है एक दम बढ़िया से हो गए एक बार हो गया और अब भी जो है इसमें आर काफी सारा बचा हुआ है तो द इसरी बार भी easily कर पाएगा बिल्कुल already इसमें enough sanitizer हो चुका है लेकिन मैं सारा खतम करने वाला हूं इस बार बिल्कुल तो भाई एक बार में लोड करने पर ये जो पैन है वो तीन बार हमारे आतों को sanitizer कर सकता है जो कि मेरे ख्याल से अगर हमें एक बार simply market जाते हैं थोड़ी देख के लिए तो काफी हो सकता है मानलो आप market गए और आप sanitizer भूल गए लेकिन आपको याद आया कि भाई आमारे पास तो पैन है और एक emergency में solution available है तो भाई अगर आपको इस वीडियो मज़ा तो like जरूर से कर देना इस product का link आपको description में भी मिल जाएगा Amazon से मंगवाना चाहें तो मंगवा सकते हैं आपकी मर झाल का कि भाई आपकोός आपकों पैन आपकों एक डमारे आपकों